हाईलो फ्रेंड्स गुड आप्टरनून स्वागत है आप सबका स्योक्रिपा कलासेच पर दोस्तों इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL एकजाम 2023 के 8 अगस्त की 3 डिसेप्ट में पूछे आ सकने वाले GKGS वाग Current Affairs के संभावित महत्पून परस्नों को साल्व करेंगे दोस्तों ये वीडियो हमारा आपके एकजाम में पूछे जा रहे प्रस्नों के टापिक्स प्रस्नों के लेबल में ट्रेंड को पूरी तरह से अनलाइज करके बनाए गया एक महत्पून वीडियो है तो दोस्तों आप लोग इने कांस्टेट होका साल्व करें कोस्टन्स कम सही होने पर पूरा प्रस्नों का रिविजन करें ताकि आठ अगस्त की थार्ड शिप्ट में आप लोग GKGS वाग Current Affairs के टापिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें तो चलिए दोस्तों जदा समय न लेते हुए हम लोगी संभावित महत्पून परस्नों को साल्व करना सुरू करते हैं दोस्तों Question No.1 है मारा नेलसन मंडेला अंतर राष्टे दिवस 2030 Current का Most Important Question है दोस्तों नेलसन मंडेला अंतर राष्टे दिवस 2030 कब मनाया गया राइट एंसर होगा 18 जुलाई को Next भारत में पहली पंच वर्षे योजना कब सुरू की गई Most पंच वर्षे योजना से दोस्तों Total 12 पंच वर्षे योजना चला गई थी 12 पंच वर्षे योजना थी दोस्तों जिसका समय था 2012 से 2017 बात में इसके बात में प्यूना दोस्तों नीती आयोक की अस्थावने इसके जगा पर कर दी गई तो भारत में पहली जो पंच वर्षे योजना सुरू की गई थी वह एक अपरेल उनिस सो क्याओं से शुरू की गई थी और दोस्तों योजना आयोक का जो गठन हुआ था वो 15 मार्च 1950 को हुआ था योजना आयोक का गठन कब हुआ था 15 मार्च 1950 को संग्मिधान में योजना सब्द का कहीं भी कोई वर्णन नहीं है केंद्रिय मंत्र मंडल के एक प्रस्ताव के द्वारा यूजना का निर्मार किया गया था, अगला कोश्चन है नीती आयोग जो कि इसके बाद में इसी के जगाह पर उसकी अस्थापना कर दी गई, कोश्चन है नीती आयोग का गठन कब हुआ था, राइट एंसर होगा एक जन वरी 2015 को हुई थी, इसके पर्थम उपाध्यस थे, अर्बिंद पनगडिया वहां पर्थम CEO सिंधु सिरी खुल्लार, अब वर्तमान में बात कहें दोस्तों, तो वर्तमान में नीती आयोग के उपाध्यस है, सुमन वेरी, सिरी सुमन वेरी, वहां CEO है, वी वी आर सु ब्रम् होते हैं, नेक्स्ट कोश्चन है, यूनेसको, यूनेसको, इसके फुल फाम पर बात कर लेते हैं, तो दोस्तों, यूनाटेट नेसंस एजूकेशनल साइन्टिफिक एंड कल्चरल आर्गनाईजेशन, सन्युक्त राष्ट, सैच्छिक बैग्यानिक विम सांस्किर्टिक और इस ख्याले फ्रांस की राजधानी पेरिस में है, नेक्स्ट, भारती राष्टे कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यस कौन थे, तो बदरुद्दिन तयव जी थे, और दोस्तों, जो पहली महिला अध्यस थी, वो एनिवी सेंड थी, भारती राष्टे कांग्रेस के नेक्स्ट कोशन है, भारत के नए केंद्रिय सतरकता आयुक्त कौन बने है, राइट एंसरोंगा पर्वीन कुमार सिरिवास्तों, आगे चलेंगे हमलों, अगला कोशन दोस्तों, भारती सिंग्धान सभा की पर्थम बैठक कब हुई, राइट एंसरोंगा 9 दिसंबर 1946 को, सि इसके बाद दोस्तों, इसको जिस दिन अंगी किर्थ किया गया, यानि कि आत्म निर्वीत अंगी किर्थ मा पारित किया गया, वो देड़ था, 26 नॉम्बर 1949 ये भी ध्याना केंगे, यहनि 9 दिसंबर 1946 को बनना सुरू हुआ, और 26 नॉम्बर 1949 को इसको बना के पारित कर दिय गया, अगला कोशन है, सत्यार्थ प्रकास कि किर्थ है, तो स्वामी देना सरस्रती की है, लगबग दोस्तों, कोई भी ऐसा नहीं, दोस्तों, आपके SSCGD में भी पूछा गया, CGL में भी पूछा गया, MTS में भी पूछा गया, और CHSL में भी दोस्तों, यहां से कोशन्स अगला कोशन है, घूमर किस राज का परमुख लोग निर्थ है, तो राजस्थान का है, मोस्ट इंपड़ गूमर, नेक्स्ट, बिस्व कर्मा कामगार कल्यार योजना, किस राज ने सुरू की है, तो राजस्थान राज के दोरा की सुरू किया गया, बिस्व कर्मा कामगार कल्यार यूजना करेंट का मोस्ट इपन कोश्चन है नेक्स्ट फारवर्ड बलाग पार्टी के स्थापना पुछी जा रहे हैं तो सुभाशंद बोस की द्वारा की गई थी स्टेटिक जीके का कोश्चन है नेक्स्ट यांत्री कुर्जा को विद्धु तुर्जा में बदलने पांच मार्च 1931 को होता डेट वाइस भी दोनों ध्यान रखेंगे गाधी वाईर्वीन समझा होता अगला कोश्चन है आपरेशन फलट का संबन्द दुख धूत पादन से है नेक्स्ट कोश्चन है दूस्तों गंडक गंगा नदी जोड़ यूजना या नदी जोड़ो इस राज में शुरू हुई है तो बिहार राज में शुरू हुई है नेक्स्ट अगरा सहर के स्थापना किसने की थी सिकंदर लोदी आपका राइट एंसर होगा निप्टर गी गति का पर्थम नियन तो जड़त्तों का नियम है नेक्स्ट मेरा बिल मेरा अधिकारी उज़न करेंड का है हरियाडा राजी की दौरा शुरूकी आगया है next हाली में अउपचार्य कुरूप से महारेखा को किस देस ने माननेता दिये तो अमेरिका ने दिये अब आप लोग दोस्तों कमेंट के रिकिंग बताएंगे कि मैंक महरे का भारत मुंआ किस देश की बीच में इस्थिफ है अगला कोश्चन है भारती राष्टी कांग्रेस के स्थापना कब हुई थी राइट एंसरोग 28.850 हम लोग चर्चा कर चुकिए है नेक्स मधध मंध़ मंधल है मध्ध मंडल के उपर आयन मंडल है जो किरोणों के अपर स्वानों के लिए जाना जाता है और सबसे उपरी से में बहिर मंडल का विस्तार है एक कोश्चन बनता है दोस्तों कि वाय में मंडल में पाई जाने वाले सरबाधिक पात्रा में कौन सी गैस है तो नाइटोजन फर्स्ट है सिकेंड पे आकसीजन थार्ड पे आरगन और फोर्थ पे है कारवंडाई आकसाइड आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट कोश्चन हमारा मूल अधिकार यानि फंडामेंटल राइट से मोस्ट इंपंडन टापिक आपका रहा है दोस्तों यह हमेशा भारते सिंग्धान में मूल अधिकारों का उणना है तो नुच्छे 12-35 तक है और यहां बसंग्धान का भाग सबसे बड़ा लिखे संग्धान भारत का भारत विश्का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक देश है नेक्स्ट बहाखला नांगल प्रियोजना किस नदी पर निर्मेत है तो सतलुज नदी पर है नेक्स्ट हाली में राष्टिय संस्कृति महाँसो 2023 का उजन कहां किया गया तो महाराष्ट में किया गया नेक्स्ट सत्य सोधक समाच के अस्थाबना तो ज्योतिवाफूले के द्वारा की गई थी चलेंगे हम लोग अगला कोश्चन दोस्तों काजी रंगा राष्टे उध्यान एक सिंग के वाले गयने के लिए परसेद आप लोग जानते हैं जो की एसम राज में पड़ता है संग्थान के किस भाग में पंचाईति राज वोस्ता का प्रावधान है तो भाग 9 है और अनुसुची 11 है ध्यान रखेंगे सरकारिया किसे संबंदी था यानि कि सरकारिया कमिशन तो कि एंदा संबंदों के लेकर बनाया गया था किस विटामिन के कमी से रख्त का थक्का नहीं बनता है तो विटामिन के कमी से है कभी के भी अलग से दूसरी तरग ममा के पूछ लियाता है विटामिन के कमी से कौन सा रोग होता है तो हीमोफीलिया अब पूलिया था कि हमोफीलियार उकसे गर्सित विक्त में कौन से विटामिन की कमी होती है तो विटामिन की कमी होती है ऐसे कोशन पूछ लिया गया है अपर दोस्तों किस विटामिन की कमी से रखत का थक्का नहीं बनता है या नहीं जमता है और रखत का थक्का ना बनने या सब्सक्राइब दियान रखेंगे मोस्ट इंपर्णेट है नेक्स्ट मोई शासक सुक ने कलिंग पर का बाकरवन क्या था 261 हिसा पूर्व में किया था अगला कोश्चन है भारत के ने चीफ आप डिफेंस स्टाप यानि कि सीडियस कौन मने अनियल चौहान आपका राइट एंसर होगा अगला कोश्चन है पाक जलसंदी के इंदू देशों को लग करते है तो भारत यों सिरलंका को आगे चलेंगे हम अगला कोश्चन दोस्तो आरवियाई की स्थापना बतानी है दूस्तों तो आरवियाई की स्थापना कव थी एक अपरेल 1935 को अब आप लोग दोस्तों कमेंट कहके बताएंगे कि इसका राश्ट्रि करण कब किया गया था यानि कि आरवियाई भारती रिजर्वेंग का रा यह बताना तो हाकी से है नेक्स शिवकुमार सर्मा का समय किस वाधियन से तो संतूर से हैं राष्ट्य विकास परसत याने की एंड और दीसी नाशनल डेवलोपमेंट काउशल किस्थापना की सूर्स हुई थी 1902 आपका राइट एंसर होगा नेक्स्ट भारत में गुलाम वंस का संस्थापक कौन था तो दोस्तों कुतुब बुद्धिन एवग था कौन कुतुब बुद्धिन एवग तो यह थे दोस्तों इस स्रीज के टाप एंसी की उचके प्रस्न जिसको हम लोगों ने हाप यह साल्प किये हैं उमीद दोस्तों आपके कितने प्रस्न सही हो रहे हैं तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोज के लिए आप मारे चैनल स्युक्रपा कलासेश से जुड़ेवा चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे दोरा दी जाने वाले सभी वीडियोज आप करम से सबसे पहले देख सकें तो मिलते हैं दो